ओम शान्ति आज है चार अक्टूबर दो हजार तेस की सकार मुरली आए सुनते हैं बाबा की मिठे मिठे माहा वक्यों को मिठे बच्चे निश्चे करो की हम आत्मा है यहां हमारा शरीर है इसमें सक्षतकार की कोई बात नहीं आत्मा का सक्षतकार भी हो तो समझ नहीं सकेंगे प्रेशन है बाब की किस श्रीमत पर चलने से गर्ब जेल की सचाओं से छूट सकते हैं उत्तर बाप की शुरुमत है बच्चे नस्टो मोहा बनो एक बाप दूसरा न कोई तुम सिर्फ मुझे याद करो और कोई भी पाप करम न करो तो गर्ब जेल की सचाओं से छूट जाएंगे यहां तुम जनम जन्मांतर जेल बर्ड बनते आए अब बाप आएंगे उन सचाओं से बचाने सत्योग में गर्ब जेल होता नहीं ओम शांती रुखानी बाप रुखानी बच्चों को समझाते हैं आत्मा क्या है और उनका बाप परमात्मा कौन है इसे फिर से समझाते हैं क्योंकि यह तो है पतित दुनिया, पतित हमेशा बे समझ होते हैं, पावन दुनिया समझदार होती है, भारत पावन दुनिया अर्थात देवी देवताओं का राज्य था, इन लक्षमी नारायन का राज्य था, बड़े धन्वान सुखी थे, इन बातों को समझते नहीं बाप परमपिता अत्वा रच्टा को ही नहीं जानते मनुश्य ही जान सकते हैं जानवर तो नहीं जानेंगी ना याद भी करते हैं हे परमपिता परमात्मा वह पारलोकिक फादर है आत्मा याद करती है अपने परमपिता परमात्मा को इस शरीर को जनम देने वाला तो लौकिक फादर है और वहा परमपिता परमात्मा है पारलौकिक फादर आत्माओ का बाप मनुश्य लक्ष्मी नारायन की पूजा करते हैं समस्ते भी हैं यहां सत्योग में थे और राम सीता सुरेता में थे बाप आकर समझाते हैं बच्चे तुम मुझ पारलोकिक बाप को जनम जनमांतर याद करते आए हो गौड फादर तो जरूर निराकार हुआ ना हमारी आत्मा भी निराकार है ना यहां आकर साकार बनी है यहां थोड़ी सी बात भी कोई की बुद्धी में नहीं आती वहां तुम्हारा बेहत का बाप रच्चेता है पुकारते हैं तो मात पिता आपके हम बनते हैं तो हम स्वरक के मालिक बनते हैं फिर आपको भूलने से नर्ख के मालिक बन जाते हैं अभी वह बाप इन दोरा बैट समझाते हैं, मैं रचेता हूँ, यहाँ मेरी रचना है, जिसका राज तुमको समझाता हूँ, यहाँ भी समझ जाते हैं। आत्मा को किसी ने भी देखा नहीं है, फिर क्यों कहते हैं, अहम आत्मा, यहाँ तो समझते हैं न, अहम आत्मा एक शरीर छोड़ दूसरा लेती हूँ, महान आत्मा, कुन्य आत्मा कहते हैं न, निश्चे करते हैं, हम आत्मा हैं, यहाँ हमारा शरीर है, शरीर विनाशी है, आ आत्म, आविनाशी है, उस परंपिता, पर्मात्म की संतान है, कितनी सहज बात है, प्रंतु अच्चे-च्चे बुद्धिवान समझ नहीं सकते, माया ने बुद्धी को ताला लगा दिया है, तुमको अपनी आत्मा का ही सक्षतकार नहीं होता है, आत्मा ही अनेक जन्म लेती ह हर जनम में बाप बदलता जाता है तुम अपने को आत्मा निश्चे क्यों नहीं करते हो कैते हैं आत्मा का सक्षतकार हो अरे इतने जनम कोई को बोला था क्या कि आत्मा का सक्षतकार हो कोई कोई को आत्मा का सक्षातकार होता भी है प्रंतु समझ नहीं सकते बाप को तुम जानते नहीं बेहद के बाप विगर आत्माओं को परमात्मा का सक्षातकार भी कोई करा नहीं सकता कहते हैं हे भगवान तो बाप हुआ ना तुमको दो बाप हैं एक तो है विनाशी शरीर को जनम देने वाला विनाशी वाब दूसरा है अविनाशी आत्माओं का अविनाशी वाब तुम गाते हो तुम मात पिता उनको याद करते हो तो जरूर वह आया होगा ना जगत अंबा और जगत पिता बैठे हैं राज्युक सीख रहे हैं वैकुंट में लक्षमी नारायन का राच्य था वहाभी भारत में ही थे ना मनुश्य समस्ते हैं उपर कहां स्वर्ख होगा अरे लक्षमी नारायन का यहां यादगार है जरूर यहां ही राच्य किया होगा यहां देलवाडा मंदिर तुम्हारा अभी का यादगार बना हुआ तुम राज्योगी हो, अधरकुमार, कुमार, कुमारियां सब यहां बैठे हो, उनका यादकार फिर भक्ती में बनता है देलवाडा नाम का भी कोई अर्थ होगा ना, दिल लेने वाला कौन है? यहां आदिदेव और आदिदेवी भी राज्योग सीख रहे हैं, यहां भी याद करेंगे उसनिराकार परंपिता परमात्मा को, वहां है उन्चते उन्च ग्यान सागर, इस आदिदेव के शरीर में बैठ सब बच्चों को समझाते हैं, यहां मंदिर कब बना, क्यों बना, किन पुर्णा कौन होगी, कौन सीदेविया अन्गी पूर्ती करती हैं, तुम चानते हो, भारत स्वर्ग था, वहां तो अथाह वैभव रहते हैं, जबकि अभी ही 80-90 वर्ष पहले 10-12 आने मन अनाज लोता था, तो उससे पहले कितनी सप्लाई होगी, सत्योग में तो बहुत सस्ता अच्छा होता है, प्रन्तु यहां भी कोई समझते नहीं, बाप आकर तुम आत्माओं को पढ़ाते हैं, आत्मा इनकरमिंद्रियों से सुनती है, आत्मा को यहां अंखे मिली हैं देखने के लिए, कान मिले हैं सुनने के लिए, बाप कहते हैं, मैं निराकार भ है, शिवाई नमहा, भक्त भगवान को याद करते आए हैं, उनको पच्चिसो वर्ष हुए हैं, भक्ती मार्ग में पहले अव्यविचारी भक्ती थी, अभी तो तुमने ठिक कर भितर में डाल दिया है, अभी इस भक्ती का अंध है, सब को वापिस ले जाने मैं आया हूँ, यहाँ पुरानी दुनिया खत्म होनी है, बॉम्स बने हुए हैं, तो कितने में सब ख्लास हो जाएंगे, सत्युग में कितने थोड़े सिर्फ नौलाग होंगे, बाकी इतने सब कहां जाएंगे, यहाँ लड़ाई अर्थ को एक आदी होगी, विनाश तो जरूर होना है, यह बाबा से हम वर्षा लेते हैं, तो उनको ही याद करना है, याद से ही पापों का बोज़ा उतरेगा, तुम जानते हो यहाँ है ही विशिश पतित दुनिया, सत्युग है वाइसलिस दुनिया, वहाँ वेश विकार होता नहीं, काइद अनुसार एक ही बच्चा होता है, कभी अकालिम रित्यु नहीं होती है, है ही सुख थाम, यहाँ तो कितना दुख है, प्रन्तु यहाँ बाते कोई भी जानते नहीं, गीता सुनाते हैं, शुरेमत भगवत गीता, भगवान वाज, अच्छा भगवान कौन है, कह देते शिरिक्रिशन, अरे वहाँ तो छोटा बच् है, रुद्र गीता ग्यान यग्य, शिरिक्रिशन गीता ग्यान यग्य तो है नहीं, यहाँ ग्यान यग्य कितने वर्षों से चलता आ रहा है, इनकी समाप्ती कब होगी, जब सारी स्रिस्टी इसमें स्वाहा होगी, यग्य जब समाप्त होता है, तो उसमें सब को स्वाहा कर तुम को पढ़ा रहा हों कि तुम स्वरके मालिक बनो। तुम जानते हो इस में सभी मनुश्य मात्र हैं। सदा दुर्भाग्यशाली, सत्युग में थे सदा सौभाग्यशाली। यहाँ फर्क सब को समझाना है। यहाँ आते हैं तो इच्छी रीती समझते हैं, फिर घर जाते हैं तो सब खलास हो जाता, जैसे गर्ब जेल में वाइदा कर आते हैं हम पाप नहीं करेंगे। बाहर निकलते हैं तो फिर पाप करने लग पड़ते हैं। जेल बढ़ होते हैं ना, इस में जो भी मनुश्य मात्र हैं सब जेल बढ़ हैं। घड़ी घड़ी गर्ब जेल में जाकर सजाएं खाते हैं, बाप कहते हैं अभी तुमको गर्ब जेल बढ़ने से छुडाते हैं, सत्युग में गर्ब को जेल नहीं कहेंगे, तुमको इन सजाओं से बचाने आया हों, अब मुझे याद करो, कोई भी पाप नहीं करो, नस्टो मोहा बनो, गाते हैं मेरा तो एक दूसरा न कोई, यहाँ कोई शिरिकृषन की बात नहीं है, शिरिकृषन तो 84 जनमले अब आकर ब्रह्मा बना है, फिर वही शिरिकृषन बना है, इसलिए इस शरीर में ही प्रवेश किया है, यहाँ बना बनाया ड्रामा है, अभी भगवान यहाँ सोरेवन्शी चंद्रवन जी राजाने स्थापन कर रहे हैं तुम्हारी भविश्य के लिए प्रालब्द बनाते हैं अभी तुम पुरुशार्थ कर अनेक चन्मों की प्रालब्द बना रहे हो बेहत के बाप द्वारा जो बाप सरकर रचाईता है यहाँ बातें समझने की है ड्रामा में हर एक एक्टर का अपना अपना पार्ट है इसमें हम क्यों रोई पीटे हम जीते जी उसे एक बाप को याद करते हैं इस शरीर की भी हमको परवाह नहीं है यहाँ पुराना शरीर चूटे और हम बाबा के पास जाएं इसमें तुम भारत की कितनी सेबा करते हो तुम्हारे ही नाम काय हुए हैं अनपुर्ना दुर्का काली आदी-आदी बाकी काली को यसी भ्यानक शकल वाली वा गनेश सून्ड वाला थोड़ी ही होता है मनुश्य तो मनुश्य ही होते हैं अब बाब समझाते हैं मैं तुम बच्चों को इन लक्षमी नारायन जैसा बना रहा हूं तुम निश्चे करो हम बाबा से वर्सा ले रहे हैं फिर भविश्य में जाकर प्रिंस और प्रिंसस बनेंगे बाब जो स्वरकार चैता है उनको कोई भी नहीं जानते जगदंबा को भी भूल गए हैं जिसका मंदिर बना हुआ है अभी वह चैतन्य में बैठे हैं कल्योग के बाद फिर सत्योग होना है विनाश के लिए मनुश्य पूछते हैं अरे पहले तुम पढ़कर होश्यार तो हो जाओ महां भारत लड़ाई तो बरोबर हुई थी जिसके बाद ही स्वरक के द्वार खुले थे तो अब इन माताओं द्वारा स्वरक के द्वार खुल रहे हैं वंदे मातरम गाते हैं ना पावन की ही वंद्ना की जाती है माताएं दो परकार की हैं एक हैं जिस्मानी शोशर वरकर, दूसरी हैं रुखानी शोशर वरकर तुम्हारी है यहार रुखानी यात्रा, तुम जानते हो हम यहार शरीर चोर वापिस जाने वाले हैं भगवान वाच, मन मना भव, मुझ अपने बाप को याद करो शिरी क्रिशन बच्चा तो ऐसे नहीं कहेंगे न, उनको तो अपना बाप है मन मना भव का अर्थ कोई भी नहीं जानते, यह तो बाप कहते हैं मुझे याद करो तो विकर्म विनाश होंगे और उड़ने की पंक मिल जाएंगे अभी तुम पत्थर गुती से पारस गुत्धे बनते हो रच्टा बाप तो सबका एक ही है, आदी देव और आदी देवी के मंदिर भी है तुम उनके बच्चे यहां राजयोग सीख रहे हो, यहां ही तुमने तपस्या की थी तुम्हारा यादगार सामने खड़ा है, लक्षमी नारानादी को राजयाई कैसे मिली, उनका यहां मंदिर है तुम हो राजरीशी, राजयाई प्राप्त करने वा भारत का फिर से राजय भाग्य पाने के लिए तुम पुरुशार्थ कर रहे हो तुम भारत में स्वरकी राजय इस्थापन करते हो, अपने तन मंधन से सिवा करके बाप की श्रीमद्वारा तुम पतित रावन राजय से सबको लिबरेट करते हो, बाप है लिबरेटर, दुख हरता, सुक करता तुम हारे दुख हरने के लिए पुरानी दुनिया का विनाश कराते हैं, तुम को दुश्मन पर विज़े पहनाते हैं, तुम तो मायाजीत जगजीत बनेंगे, तुम कल्प कल्प राजय लेते हो और फिर गवाते हो यहाँ है रुद्र शिव का ज्ञान यग्य जिसे यहाँ विनाश जोला निकली है, वह सब विनाश हो जाएंगे और तुम सदा सुखी बन जाएंगे, दुख शुरू होता है दुआपर से, बाप कहते हैं मैं आकर नर्गवासियों को स्वर्गवासी बनाता हूँ, कल्योग है वैश्याले, सत्युग है शिवाले, तुम बेहद के बाप से सवर्ग के मालिक बनते हो तो यहाँ कुशी का पारा चड़ना चाहें ना, अच्छा, मीठे मीठे सिकी लुधे बच्चों प्रती, मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुद मॉनिंग, रुखानी बा सदा रहेंगे हस्ते जी, वाह बाबा वाह, शुक्रिय बाबा, शुक्रिय दिल से कहो मेरा बाबा, मीठा बाबा, प्यारा बाबा, शुक्रिय मेरे बाबा, शुक्रिय धारना के लिए मुख्यसार, नमबर एक, जीते जी बाप को याद कर वरसे का अधिकार लेना है, किसी भ बात की परवाह नहीं करनी है नमबर दू, शुरेमत पर अपने तन मंधन से भारत को स्वर्ग बनाने की सेवा करनी है और सबको रावन से लिब्रेट होने की युप्ति बतानी है वरदान, योग जौला दौरा विश्य के, किचड़े को भस्म करने वाले विश्य परिवर्तक भव योग जौला अर्थात स्रेस्ट संकल्पों की शक्ति व लगन की अगनी दौरा ही आप वित्तरता रूपी किचड़े को भस्म कर सकते हो जैसे देवियों के यादगार में दिखाते हैं कि ज्वाला से आसुरी शक्तियों को खत्म कर दिया यह यादगार अभी का है तो पहले ज्वाला रूप बन आसुरी संसकार, सुभाव, सबकुछ भसम कर संपूरन पावन बनो तब योग और पवित्तरता की ज्वाला से विश् परिवर्तन की नीमित बनेंगे श्लोगन है आग्याकारी वहा है जो मनमत परमत से मुक्त रहे सदा श्रुमत पर चलता है शुक्रिया बाबा शुक्रिया ओम शान्ति